अरे सर आप डॉक्यूमेंट्स है ना व्हाट्सअप कर देना, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इसी नंबर पे है ना व्हाट्सअप कर देना, ठीक है ना, व्हाट्सअप कर देना। अरे सर आप डॉक्यूमेंट्स HARD कॉपी क्यों देंगे, मैं मेल आईडी दे रहा हूँ ना, आप उसमें मेल कर दीजिए। अरे सर आप व्हाट्सअप मंगा लो ना। अरे नहीं भाई HARD कॉपी लो ना साइन करके। नहीं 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 सर, अरे व्हाट्सअप कर देना, मेल कर देना, मेल कर दोगे ना मैं प्रिंट आउट करके मैं डाल दूंगा। और सर आपके बस कहना ना साइन करके मैंने डॉक्यूमेंट्स दिए थे। अरे भाई साइन तो करवा ले फॉर्म पे। अरे साइन करने की जरूरत नहीं सर, हम कर लेंगे ना, आपको कुछ ये सारी सुविधा हम दे रहे हैं ना, आप क्यों टेंशन ले रहे हैं, ये सारी सुविधा मैं आपको दे रहा हूँ ना। आप बस फोन आए ना तो कह देना मैंने साइन करके डॉक्यूमेंट्स दिए थे, सारे डॉक्यूमेंट्स में साइन किए थे, ठीक है ना, ऐसे ही आप बोल देना। आप भी अगर किसी एप्लीकेशन को अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसा ही आपका एग्जीक्यूटिव बोलता है। आप क्रेडिट कार्ड या लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका बैंकर यही कहता है ना, सर व्हाट्सअप कर देना, मेल कर देना। तो दोस्तों हो जाइए सावधान, इसी को कहते हैं साइबर क्राइम। आप अपने डॉक्यूमेंट्स व्हाट्सएप पे भेजते हैं, मेल करते हैं, आप HARD कॉपी नहीं देते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में एक जरूर बात आएगी कि आप हमेशा आगे से अपने डॉक्यूमेंट्स को साइन करके देंगे, ओरिजिनल दिखा देंगे एग्जीक्यूटिव को, और जो भी देंगे उस पे पर्पज ऑफ वर्क जरूर लिखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक पे कि क्या होता है HARD कॉपी देना और क्या होता है सॉफ्ट कॉपी भेजना और सॉफ्ट कॉपी कब भेजा जाता है। तो दोस्तों मैं हूं अब्दुल और आप देख रहे हैं AHK TIPS। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आपको नए नए टॉपिक पे आपको ज्ञानवर्धन करने के लिए नई नई वीडियो मिलती रहे। और मेरे चैनल का आप जब सब्सक्राइब करेंगे तो ये जो घंटी वाला बेल बटन आ रहा है इसको भी दबाइएगा, ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा ताकि उनको भी इसका नॉलेज मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज बात करने जा रहे हैं HARD कॉपी और सॉफ्ट कॉपी डॉक्यूमेंट्स के बारे में। आपने HARD कॉपी और सॉफ्ट कॉपी का नाम तो सुना ही होगा। जब आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को फोटोकॉपी करके उस पर पर्पज ऑफ वर्क लिख के साइन करके एग्जीक्यूटिव को या बैंकर को या ऑल अदर किसी भी काम के लिए आप देते हैं, उसको कहा जाता है HARD कॉपी। और आप एग्जीक्यूटिव मिला रास्ते में, सर नाम नंबर दे दीजिए, ये मैं हेडफोन दे रहा हूँ, ये मैं आपको ये ला के दे दूंगा, वो दे दूंगा, बस सर नाम दे दीजिए। अरे मेरा दोस्त अमेरिका में रहता है, अरे सर मैं अमेरिका में कार्ड बना दूंगा, बस आप उसका नाम नंबर दे दीजिए ना, बस आप बोल दीजिएगा घर यहाँ है और काम वहाँ है, ठीक है ना, तो ऐसे मैं कार्ड बना दूंगा और बस उनका डॉक्यूमेंट्स मुझे व्हाट्सअप करवा दीजिएगा। और देखिए मैं कैसे कार्ड बना के देता हूँ उसको। और ये मैं आपका ना ये, ये गिफ्ट भी दूंगा, ये गिफ्ट ना, ये हेडफोन हुआ, ये, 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 ये सर, ये, ये स्टैंड सेल्फी स्टिक है, ये, ये सर, और चार रेफरेंस होगा ना तो मैं आपको प्रेस भी दूंगा।
तो ये सारे जो लोग बोलते हैं ना और आप उनको डॉक्यूमेंट व्हाट्सअप करवा देते हैं, ये सारे सॉफ्ट कॉपी होते हैं, ठीक है ना। तो सावधान हो जाइए सॉफ्ट कॉपी भेजने वालों, क्योंकि आप लोगों के साथ सबसे ज्यादा साइबर क्राइम होगा, ठीक है ना। आपके डॉक्यूमेंट्स का वो एग्जीक्यूटिव जिसको आप व्हाट्सअप कर रहे हैं, हो सकता है मिसयूज कर ले, ठीक है ना। तो सावधान हो जाइए व्हाट्सअप या मेल करने से पहले। आप किसी भी काम के लिए अपना पेपर दे रहे हैं, उस पर पर्पज ऑफ वर्क जरूर लिखिए कि आप for credit card only, for loan only, for insurance only, phone SIM only, X Y Z, जो भी चीज होता है आप उस पर पर्पज ऑफ वर्क जरूर लिखिए। खासकर आप जब क्रेडिट कार्ड और लोन के लिए अप्लाई करते हैं या इंश्योरेंस के लिए अप्लाई करते हैं तो उनका टर्म और कंडीशन पढ़ने में एक दिन का टाइम जरूर लगाइए, क्योंकि आपको पता है ना कि आप टर्म एंड कंडीशन तो पढ़ेंगे नहीं। क्यों पढ़ेंगे भाई? आपने डॉक्यूमेंट व्हाट्सएप पे भेज दिए, साइन उन्होंने खुद कर दिए, डॉक्यूमेंट्स पे सब कुछ उन्होंने कर दिया, केवल भाई आपका कार्ड आ गया और नहीं आया तो क्या दिक्कत है आपको? आपने तो अप्लाई कर दिया ना, वो चार कार्ड बनाए, पांच कार्ड बनाए, आपका क्या जाता है, ठीक है ना भाई। आपका जब जाएगा ना तो आपको पता चलेगा, दूसरों को भी आप दिमाग डाइवर्ट करोगे, यार मेरे साथ तो ये हो गया, मेरे साथ वो हो गया। तो ये ना हो ना, इसलिए आप जितने क्रेडिट कार्ड के लिए या जितने लोन के लिए अप्लाई करें, हार्ड कॉपी डॉक्यूमेंट्स दें, एग्जीक्यूटिव से पूछे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा। भाई आपका इनकम प्रूफ लगेगा, आपकी सैलरी स्लिप लगेगी, आपका बैंक अकाउंट स्टेटमेंट लगेगा, आपका एम्प्लॉय आईडी कार्ड लगेगा, आपका केवाईसी डॉक्यूमेंट्स लगेगा, आपका पैन कार्ड लगेगा या एक्स वाई जेड जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेगा, उन सब पे पर्पज ऑफ वर्क लिख के साइन करके हार्ड कॉपी दीजिए। और ध्यान रखिए कि आपके अप्रूवल रेट को बढ़ाने में आपका डॉक्यूमेंट्स आपकी बहुत हेल्प करता है। अगर आप साफ सुथरे डॉक्यूमेंट्स देंगे, अच्छे से फोटोकॉपी करा के देंगे, उन डॉक्यूमेंट्स में अगर केवाईसी वाले डॉक्यूमेंट्स से आपकी आंखें दिख रही है, आपका चेहरा बिल्कुल साफ दिख रहा है, तो आपका अप्रूवल तो अपने आप दस परसेंट बढ़ जाता है। सिबिल बाद में चेक होगा, डॉक्यूमेंट्स देखते ही बैंकर कहेगा अरे भाई इसका डॉक्यूमेंट्स कितना साफ सुथरा है, इसको तो कार्ड दे ही दो। स्कूल के टाइम में याद है ना, राइटिंग के भैया पैस नंबर मिला करते थे, इसी तरह डॉक्यूमेंट से भी आपको पॉइंट्स मिलते हैं, आपका सिबिल स्ट्रॉन्ग करने में आपकी हेल्प करता है। तो आगे से ध्यान रखिएगा, जब भी डॉक्यूमेंट्स दीजिएगा आप बाकायदा उस पर पर्पज ऑफ वर्क लिख के हार्ड कॉपी, आंख दिखता हुआ पूरा डॉक्यूमेंट्स, पासपोर्ट साइज फोटो एक या दो जितना मांगे वो दीजिएगा और साइन करिएगा डॉक्यूमेंट्स पे। साइन जैसा है आपका पैन कार्ड पे वही साइन होना चाहिए, और पैन कार्ड वाला साइन अगर आपका नहीं आपको मालूम है तो जो साइन आपका अकाउंट में वो वाला करिए, ठीक है ना। लेकिन सारे डॉक्यूमेंट्स पे एक जैसे ही साइन हो, होने चाहिए। कभी-कभी आपने देखा भी होगा कि साइन मिसमैच में डॉक्यूमेंट क्रेडिट कार्ड या लोन डिक्लाइन हो जाता है और आप परेशान होते रहते कि भाई मेरा सिबिल खराब है, ये वो, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपने डॉक्यूमेंट्स पे साइन नहीं किया था तभी आपका डॉक्यूमेंट्स कार्ड डिक्लाइन हुआ या लोन डिक्लाइन हुआ। तो इसके लिए अपने हार्ड कॉपी डॉक्यूमेंट्स पे साइन करके दीजिए और गिफ्ट वगैरह के लालच में अपने और अपने दोस्तों का डॉक्यूमेंट व्हाट्सअप मत करिए, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट व्हाट्सअप पे मंगाते हैं वो आपकी फ्रॉजरी साइन करेंगे और डॉक्यूमेंट्स बैंक में लगाएंगे और आपका कार्ड डिक्लाइन अगर हो गया तो उनको क्या लेना देना भाई।
उनका तो टारगेट पूरा हो गया ना। फर्स्ट तो आप गए ना भाई, आपको जरूरत थी उस चीज की और वो चीज आपको उस टाइम पे नहीं मिली। तो सावधान हो जाइए, व्हाट्सएप पे या मेल पे किसी को कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं दीजिए। अगर आपको कोई मेल पे एक का दुक्का डॉक्यूमेंट्स मंगा भी रहा है तो उसकी ऑफिशियल मेल मेल आईडी होनी चाहिए, आप उसको ऑफिशियल मेल आईडी पे ही डॉक्यूमेंट सेंड करें। व्हाट्सएप पे तो आप कभी भी अपने डॉक्यूमेंट्स मत दें, क्योंकि सबसे ज्यादा गेम व्हाट्सएप पे खराब हो रहा है, ठीक है ना। तो दोस्तों यही था आज की टॉपिक कि HARD कॉपी दें, सॉफ्ट कॉपी अगर मेल भी कर भेजना भी है तो मेल पे भेजें, ऑफिशियल मेल आईडी पे भेजें। डॉक्यूमेंट्स आपके क्लियर होने चाहिए, साइन प्रॉपर तरीके से होने चाहिए और आप फॉर्म पे तो सिग्नेचर जरूर करें, एप्लीकेशन नंबर जरूर लें और आप जिस भी प्रोडक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका टर्म्स एंड कंडीशन एग्जीक्यूटिव से जरूर पूछें कि भाई इसका हिडन क्या है और ऑन क्या है। ये सारी चीजें आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, तभी साइन करीजिए। टर्म एंड कंडीशन को तो आपको छोटे-छोटे लिखे होंगे ना भाई, एक दिन फॉर्म को अपने पास रखो, उसको पढ़ो, तब नेक्स्ट डे अप्लाई करो, ठीक है ना। तो दोस्तों यही टॉपिक है कि आप HARD कॉपी दें, सॉफ्ट कॉपी ना दें, आपके साथ कोई साइबर क्राइम ना हो। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना, ताकि भाई उनको भी पता चले ना, आप अकेले अकेले खुश ना हो जाइए कि भाई मुझे पता चल गया उसके साथ होने दो, नहीं, गलत तो गलत होता है ना भाई। और इसको जितने लोगों को शेयर कर सकते हैं शेयर करिए, ताकि घटनाएं आपके साथ ना घटे। घटनाएं घटेंगी तो आपको शिक्षा मिलेगी और मेरी वीडियो आपको उस घटना को रोकने के लिए पहले इत्तला कर रही है। तो दोस्तों चलते हैं, बाय बाय, अगले टॉपिक पे नई वीडियो बनाएंगे। और फिर से रिक्वेस्ट करूंगा भाई चैनल सब्सक्राइब लाइक जरूर करना, बेल बटन दबाना और अपने दोस्तों में शेयर करना। Bye bye, good night.